नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel exam Adda for study channel पर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। दोस्तों, 3rd counselling की प्रक्रिया समाप्त हो गई है। अब नियुक्ति पत्र का इंतज़ार कर रहे हैं हमारे भाई बहन। तो दोस्तों, जो उनके इंतज़ार की घड़ी है अब वो समाप्त होने वाली है। इस तिथि को आप सभी को नियुक्ति पत्र दी जाएगी 3rd counselling कराने वाले भाइयों बहनों को। और एक राहत भरी खबर दोस्तों ये भी है, जैसे कुछ पॉइंट से छूटे हुए जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए राहत भरी खबर आ गई है। 4th counselling कराने की तैयारी शुरू हो गई है। दोस्तों, इतने सीटों पर आप लोगों के 4th counselling होंगे और बाईस हज़ार सीटों को ऐड करने के लिए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में दोस्तों जो विशाल धरना प्रदर्शन चल रहा है उसका अनवरत अभी तक जारी है। इसका परिणाम दोस्तों क्या निकल के सामने आ रहा है, इन खबरों के बारे में भी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को अपडेट दी जाएगी। आप लोग अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। और साथ में दोस्तों, नई शिक्षक भर्ती के लिए भी पाँच जुलाई को विशाल धरना प्रदर्शन है एस सी ई आर टी पर। तो जो नई शिक्षक भर्ती की डिमांड करते हैं उनके लिए भी दोस्तों राहत भरी खबर है कि आप लोग एस सी ई आर टी पर धमाकेदार दोस्तों जो धरना प्रदर्शन पाँच जुलाई को है अपना सहयोग दें। और जो बाईस हज़ार सीटों को ऐड करने के लिए हैं, जो बाईस हज़ार सीटों को ऐड कराना चाहते हैं उनके लिए भी दोस्तों पाँच जुलाई सोमवार को भी धरना प्रदर्शन है, वो लोग भी अपने बातें रख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो भी हमारे नए व्यूअर, नए मित्र, नए भाई बहन पहली बार चैनल के साथ जुड़ रहे हैं तो आप लोग अपना channel exam Adda for study channel subscribe कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को शिक्षक भर्ती से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। उसी कड़ी में दोस्तों आप लोगों के लिए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से जुड़ी खबर है। शिक्षक भर्ती में आरक्षण नियम के उल्लंघन पर कार्रवाई की मांग। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा में उत्तर प्रदेश आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे का उल्लंघन पाया है। सुनवाई के बाद राष्ट्रीय आयोग ने इस मामले में अंतरिम रिपोर्ट पारित की है। बरेली की निधि गंगवार ने समन्वित शिकायत निवारण प्रणाली पर इस मामले में शिकायत दर्ज कराते हुए कार्रवाई की मांग की। मुख्यमंत्री कार्यालय ने इस शिकायत को राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को भेजा है। राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के सचिव ने शासन के पिछड़ा वर्ग कल्याण अनुभाग को पत्र लिखकर कहा है कि प्रकरण राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की अंतरिम रिपोर्ट से संबंधित है। इस पर उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग।
पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा कार्रवाई किया जाना अपेक्षित नहीं है। तो दोस्तों, जो एमआरसी मुद्दे को लेकर लगभग बातें की जा रही हैं कि अट्ठावन सौ पदों पर गोलमाल हुआ है ओबीसी अभ्यर्थियों के साथ में, लेकिन दोस्तों जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का रिपोर्ट आया उसके बाद सरकार को प्रेषित किया गया माननीय योगी आदित्यनाथ जी को। लेकिन दोस्तों वहाँ तक पहुँचने के बाद भी अभी तक दोस्तों एमआरसी मुद्दे पर कुछ नहीं हुआ है। और दोस्तों जो नीति दिख रही है आने वाले समय में दोस्तों क्या होगा क्या नहीं होगा, इसके बारे में दोस्तों हम और आप लोग दोस्तों कल्पना नहीं कर सकते हैं। सरकार दोस्तों कर भी सकती है, नहीं भी कर, कर भी सकती है दोस्तों, क्योंकि जो आरक्षण का मुद्दा है दोस्तों बहुत ही ज्वलंत मुद्दा है। अगर एक पक्ष को खुश करेंगे तो दोस्तों जैसा आप लोग जानते होंगे दूसरा पक्ष नाराज़ हो जाता है। लेकिन अगर किसी का हक दोस्तों मारा जाता है तो कितना अहित होता है उस वर्ग का दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं। अगर गलत हुआ है दोस्तों एमआरसी मुद्दे को लेकर तो दोस्तों उनके साथ न्याय होना चाहिए पिछड़ा वर्ग भाइयों के साथ में। चाहे एससी भाई के साथ अगर गलत हो तो उनके साथ भी न्याय होना चाहिए, जनरल भाई के साथ अगर अन्याय हो रहा है तो उनके साथ भी दोस्तों न्याय होना चाहिए। मेरा दोस्तों तर्क संगत दोस्तों बात यही है कि किसी के साथ दोस्तों अन्याय नहीं होना चाहिए। सरकार दोस्तों माँ बाप के समान होती है। अगर माँ बाप ही दोस्तों जो अपने बच्चों का ख्याल नहीं रखेंगे तो आखिर में कौन रखेगा। नवनियुक्त शिक्षकों के मांगे गए विवरण। प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में तीसरी काउंसलिंग के लिए छः हज़ार छः सौ छियानवे पदों में से कितने अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग में भाग लिया, इस बारे में प्रदेश भर के बीएसए से जानकारी मांगी गई है। बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से नौ चयनित नौ चयनित अध्यापकों के लिए काउंसलिंग अट्ठाईस उनतीस जून को कराई गई थी। सचिव बेसिक शिक्षा परिषद प्रताप सिंह बघेल की ओर से बीएसए को भेजे गए पत्र में चार जुलाई तक जिले में काउंसलिंग के लिए चुने गए अभ्यर्थियों के बारे में जानकारी मांगी गई है। समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, विषय क्या है दोस्तों? उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में नवनियुक्त अध्यापकों के संबंध में सूचना उपलब्ध कराए जाने के विषय। कृपया उपयुक्त विषय परिषद कार्यालय के पत्रांक डैश डैश दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार इक्कीस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा शासनादेश संख्या डैश डैश दिनांक सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस के क्रम में चयनित नव चयनित अध्यापकों के लिए दिनांक 28 छः 2021 एवं उनतीस छः 2021 को जनपद स्तर पर अभिलेखों के परीक्षण काउंसलिंग का आयोजन किया गया। तो दोस्तों इसका मांगने का दोस्तों एक ही जो प्रमुख कारण है कि कितने अभ्यर्थियों ने दोस्तों उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में 3rd counselling कराई। जनपद का क्या नाम है, जनपद हेतु चयनित अभ्यर्थियों की संख्या कितनी रही, काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यर्थियों का नाम क्या है, काउंसलिंग में अनुपस्थित अभ्यर्थियों की संख्या कितनी रही, आहार पाए गए अभ्यर्थियों की संख्या कितनी रही, अनहार पाए गए दोस्तों अभ्यर्थियों की संख्या कितनी, कितने लोगों का दोस्तों निरस्त किए गए प्रकरणों की संख्या है, अभिलेख किए विसंगति के कारण लंबित किए गए प्रकरणों की संख्या क्या है दोस्तों, योग कॉलम के साथ दोस्तों प्रेषित करना है 4 जुलाई तक। जनपद का नाम, रजिस्ट्रेशन संख्या, काउंसलिंग में उपस्थित अभ्यर्थियों का नाम दोस्तों, चयनित निरस्त करने के कारण अभियुक्त की संख्या दोस्तों, ये सब दोस्तों कृपया उपयुक्त प्रारूप पर वांछित एवं सुस्पष्ट सूचना दिनांक 4/7/2021 तक अनिवार्य रूप से परिषद के ईमेल पर दोस्तों भेजना है। तो इसका दोस्तों सीधा सीधा एक ही मतलब है कि आप लोगों की दोस्तों 4th counselling होने जा रही है। जो दोस्तों सूचना प्राप्त हो रही है, डाटा प्राप्त हो रही है, 673 पदों पर दोस्तों आप लोगों की 3rd counselling होने जा रही है। जो अभी तक दोस्तों एक्चुअल डाटा मिला है कि जो 69,000 शिक्षक भर्ती 3rd counselling में 6,696 अभ्यर्थियों का दोस्तों लिस्ट जारी हुआ था, उसमें 673 अभ्यर्थियों ने दोस्तों भाइयों बहनों ने काउंसलिंग नहीं कराई है, किसी कारणवश दोस्तों उनको दोस्तों काउंसलिंग कराने का मौका नहीं दिया गया, तो 673 पद दोस्तों रिक्त हैं। अब बात उठती है दोस्तों कितने अगर जिसका दोस्तों दशमलव में गुणांक कम की वजह से नियुक्ति पत्र या कहें दोस्तों 3rd counselling में उनको शामिल नहीं किया गया है, तो उनके लिए दोस्तों राहत भरी खबर है कि आप लोगों की 4th counselling की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी गई है। जल्द से जल्द दोस्तों इसका भी विज्ञप्ति जारी कर दिया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो 69,000 शिक्षक भर्ती 3rd counselling में दोस्तों हैं उनको नियुक्ति पत्र कब दी जाएगी। दोस्तों जो हमारे भाई बहन हैं इनको नियुक्ति पत्र दोस्तों आठ जुलाई, 8 जुलाई को माननीय मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी के दोस्तों हाथों से दिया जाएगा। जो सूचना दोस्तों प्राप्त हो रही है एकदम दोस्तों ऑथेंटिक जानकारी प्राप्त हो रही है। आपके एस सी ई आर टी से बात की जाए या प्रधानमंत्री कार्यालय से बात की जाए दोस्तों, प्रधानमंत्री कार्यालय को भी दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने दोस्तों एक ईमेल के माध्यम से दोस्तों उनको बताया था, बताया गया था कि हमारे प्रदेश में रोजगार बहुत ही अच्छे तरीके से युवाओं को दिया जा रहा है। साथ में UP TET के बारे में भी बताया, अवगत कराया गया था कि UP TET का भी हम लोग जल्द से जल्द आयोजन करने जा रहे हैं। साथ में दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा होगा जेल वार्डर का नियुक्ति पत्र में उसमें भी उनको टैग किया गया था। अब मुख्यमंत्री कार्यालय की बात करते हैं तो दोस्तों वहाँ कार्यालय से जो सूचना प्राप्त हो रही है कि 8 जुलाई को नियुक्ति पत्र मिलने जा रही है। अब बात करते हैं दोस्तों कि बाईस हज़ार मुद्दे को लेकर। तो दोस्तों जो बाईस हज़ार का ज्वलंत मुद्दा है, अब आखिरकार दोस्तों क्या रुख लेता है, क्या परिणाम निकलता है, इसके बारे में दोस्तों कोई भी कुछ बता नहीं सकता है, क्योंकि ये अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती है और दोस्तों दूसरी भर्ती थी, ये दूसरी भर्ती है। सरकार के ऊपर से दोस्तों अगर आप लोगों का दबाव अच्छे तरीके से बना तो बाईस हज़ार सीटें ऐड हो सकती हैं, अगर आप लोगों का दबाव नहीं बना तो दोस्तों बाईस हज़ार सीटें ऐड नहीं हो सकती हैं। अब बात करते हैं दोस्तों नई शिक्षक भर्ती के लिए पाँच जुलाई को विशाल धरना प्रदर्शन आयोजित किया गया है एस सी पर। तो दोस्तों उसमें आप लोग बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए और अपने जो मांग है उसको अच्छे तरीके से सरकार के समक्ष रखिए। दोस्तों अगर वहाँ से आप लोगों को आश्वासन ना ना मिलता हो तो आप लोगों के सामने दोस्तों एक बेहतरीन मौका है कि विधानसभा घेरे, मुख्यमंत्री आवास घेरे, उप मुख्यमंत्री आवास घेरे, जब तक दोस्तों लिखित आश्वासन आप लोगों को नहीं मिल जाता है। ऐसे ही जानकारी के लिए आप लोग अपना channel exam Adda for study channel subscribe कीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो अपलोड उपलब्ध होता रहे दोस्तों।